बिहार की नई एनडीए सरकार का 12 तारीख को फ्लोर टेस्ट है, लेकिन उससे पहले राज्य की सियासत पर खलबली मची हुई है। इसी बीच जेडीयू ने अपने तमाम विधायकों को पटना आने के लिए कहा है, लेकिन जेडीयू के विधायक ने फ्लोर टेस्ट से पहले Nitish Kumar के साथ खेला कर दिया है। क्या है पूरी खबर, देखिए इस रिपोर्ट में। बिहार में सभी सियासी दल किसी न किसी बहाने से अपने विधायकों को एकजुट करने की कोशिश में जुट गए हैं। बीजेपी ने अपने विधायकों को बोधगया भेज दिया है, वहां दो दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया है। तो इधर पटना में जेडीयू कोटे से मंत्री और सीएम Nitish Kumar के करीबी श्रवण कुमार के आवास पर जेडीयू के सभी विधायकों को भोज में आमंत्रित किया गया था, लेकिन उससे पहले जेडीयू के करीब दस विधायक भोज में शामिल ही नहीं हुए। वहीं दूसरी तरफ आरजेडी ने दावा कर दिया है कि जेडीयू के भोज में चौदह विधायक नहीं पहुंचे हैं। अब बीजेपी ने भी अपने विधायकों की बाड़ेबंदी तेज कर दी है। बीजेपी के विधायक भगवान बुद्ध की शरण में पहुंच गए हैं। गया में पार्टी का प्रशिक्षण शिविर है, लेकिन बीजेपी को यहां भी झटका लगता हुआ नजर आ रहा है। बताया जा रहा है कि बीजेपी के कुछ विधायक बोधगया नहीं पहुंचे हैं। इन सभी के बीच राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने दावा कर दिया है कि 12 फरवरी को बहुत रोमांचक खेला होगा, जिससे ये लगने लगा है कि tejashwi yadav की बात कहीं ना कहीं सच साबित होने जा रही है। अब आपको बता दें कि राजनीतिक पंडित ये भी बता रहे हैं कि Nitish Kumar 10 विधायकों को भोज में नहीं देखकर नाराज हो गए। इन विधायकों में डॉक्टर संजीव, गुंजेश्वर शाह, बीमा भारती, शालिनी मिश्रा और सुदर्शन कुमार शामिल हैं। इधर विधायकों के नहीं आने से सियासी गलियारे में हड़कंप मच गया, तो दूसरी तरफ बीजेपी को सरकार टूटने का डर सताने लगा है। पहले विधानसभा अध्यक्ष को लेकर अविश्वास प्रस्ताव की बातें की जा रही थी, लेकिन अब जेडीयू और बीजेपी के विधायक ने स्पीकर से नैतिकता के आधार पर इस्तीफा मांग लिया है। पर चौधरी ने साफ कर दिया है और फरमाया है कि वो नीतीश सरकार के सदन में बहुमत साबित करने के बाद ही पद छोड़ने के बारे में फैसला करेंगे, जिससे ये माना जा रहा है कि बिहार में कांग्रेस और आरजेडी बड़े खेल को अंजाम देने की कोशिश में सफल होते हुए दिखाई पड़ रही है। db live ki report.